चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मुख्यमंत्री परिषद की मीटिंग में बीजेपी नेताओं को मिला मोदी मंत्र, केंद्र की योजनाओं पर फोकस, राज्यों को दिया यह टास्क। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी समेत बीजेपी के शीर्ष नेताओं ने रविवार को लगातार दूसरे दिन कई मुद्दों पर गहन मंथन किया। मीटिंग में भाजपा शासित तेरह राज्यों के मुख्यमंत्री और पंद्रह डिप्टी सीएम शामिल हुए। इसके साथ ही एनडीए शासित कुछ राज्यों के उप मुख्यमंत्रियों ने भी मीटिंग में शिरकत की। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने विकसित भारत के लक्ष्य को हासिल करने के लिए राज्य और केंद्र सरकार के बीच संयुक्त समन्वय पर जोर दिया। दोस्तों, इस अहम मीटिंग में पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को हासिल करने पर भी चर्चा हुई। इसके साथ ही नई शिक्षा नीति पर चर्चा हुई। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दिल्ली की आईएएस कोचिंग में तीन स्टूडेंट्स की मौत, पावर कट से बेसमेंट में लाइब्रेरी का बायोमेट्रिक गेट जाम, तीन मिनट में बारह फीट पानी भरा। जी हां दोस्तों, दिल्ली में शनिवार शाम हुई बारिश के चलते ओल्ड राजेंद्र नगर के राउ आईएएस कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में पानी भर गया। इसमें डूबने से तीन स्टूडेंट्स की मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि शाम सात बजे सूचना मिलने के बाद एनडीआरएफ को बुलाया गया। देर रात तीन स्टूडेंट्स के शव और चौदह छात्रों को सुरक्षित निकाला गया। शनिवार रात बिल्डिंग में पावर कट के कारण बेसमेंट में बनी लाइब्रेरी का बायोमेट्रिक गेट जाम हो गया था। दोस्तों, स्टूडेंट्स अंधेरे में लाइब्रेरी के अंदर फंस गए। गेट बंद होने के कारण पानी शुरुआत में बेसमेंट में नहीं घुसा था, लेकिन कुछ मिनट बाद ही पानी का प्रेशर तेज हुआ और गेट टूट गया। गेट टूटने के बाद पानी तेजी से बेसमेंट में भरने लगा। चश्मदीद ने बताया कि बहाव इतना तेज था कि सीढ़ियां चढ़ना मुश्किल हो रहा था। कुछ सेकेंड्स में ही घुटनों तक पानी भर गया। ऐसे में स्टूडेंट्स बेंच पर खड़े हो गए। महज दो से तीन मिनट में ही पूरे बेसमेंट में दस से बारह फीट पानी भर गया। दोस्तों, घटना के बाद पुलिस ने कोचिंग मालिक अभिषेक गुप्ता और कोऑर्डिनेटर देशपाल सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। रविवार शाम को दोनों को दिल्ली कोर्ट में पेशी के लिए ले जाया गया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। अखिलेश का विधानसभा उपचुनाव से पहले ब्राह्मण कार्ड, इक्यासी साल के माता प्रसाद पांडे को बनाया नेता प्रतिपक्ष, केशव बोले दलितों को धोखा दिया। जी हां दोस्तों, सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने माता प्रसाद पांडे को नेता प्रतिपक्ष बनाया है। यूपी में विधानसभा सत्र शुरू होने के ठीक उन्नीस घंटे पहले अखिलेश ने सबको चौंका दिया। अखिलेश ने पीडीए यानी कि पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक के बाद अब ब्राह्मण कार्ड चला है। इक्यासी साल के माता प्रसाद पांडे विधानसभा में सत्ता पक्ष का मुकाबला करेंगे। वह सिद्धार्थ नगर की इटवा सीट से विधायक हैं। सात बार विधायक रह चुके हैं, दो बार विधानसभा अध्यक्ष भी रहे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश के मोची को सिलाई मशीन गिफ्ट की। एक दिन पहले मिले थे, रामचेत ने भी जूते भिजवाए, कहा उन्होंने वादा पूरा किया। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर के मोची रामचेत के लिए शनिवार सत्ताईस जुलाई को एक सिलाई मशीन और आर्थिक मदद भेजी। लखनऊ से कांग्रेस पार्टी की टीम उनकी दुकान पर पहुंची, उन्हें सिलाई मशीन गिफ्ट की गई। रामचेत ने टीम का आभार जताया और राहुल गांधी को अपने बनाए दो जोड़ी जूते भी भेजे। दरअसल दोस्तों, राहुल गांधी छब्बीस जुलाई को गृह मंत्री अमित शाह मानहानि केस में सुल्तानपुर कोर्ट पहुंचे थे। लौटते वक्त राहुल गांधी ने अचानक काफिला मोची रामचेत की दुकान पर रुकवा लिया था।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मनु भाकर ने रचा इतिहास, शूटिंग में मेडल जीतने वाली बनी पहली भारतीय महिला, ब्रॉन्ज पर लगाया निशाना। जी हां दोस्तों, मनु भाकर पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के लिए पहला मेडल जीतने वाली एथलीट बन गई है। उन्होंने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में ब्रॉन्ज मेडल जीतकर भारत का मान बढ़ाया है। मनु एलिमिनेटर होने से पहले दक्षिण कोरिया की किम जेंगी से केवल 0.1 अंक पीछे थी, जिन्होंने सिल्वर मेडल पर कब्जा जमाया। बाईस वर्षीय मनु भाकर का यह ओलंपिक्स में पहला मेडल है। इस स्पर्धा में गोल्ड और सिल्वर मेडल जीतने वाली दोनों एथलीट्स दक्षिण कोरिया से ही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। दस राज्य, एक यूटी में छह नए राज्यपाल, तीन का ट्रांसफर हुआ। हरिभाऊ बागड़े को मिला राजस्थान का जिम्मा। जी हां दोस्तों, मोदी 3.0 में पहली बार दस राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल और प्रशासक बदले गए। राष्ट्रपति भवन ने शनिवार देर रात छह नए राज्यपाल और तीन के ट्रांसफर का आदेश जारी कर दिया। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ओम प्रकाश माथुर को सिक्किम का गवर्नर बनाया गया है। असम के गवर्नर गुलाब चंद कटारिया पंजाब के राज्यपाल के अलावा चंडीगढ़ के प्रशासक का जिम्मा संभालेंगे। वहीं दोस्तों, महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर रहे हरिभाऊ बागड़े, राजस्थान पूर्व केंद्रीय मंत्री और आठ बार के सांसद रहे संतोष गंगवार झारखंड, असम के पूर्व सांसद रमन डेका छत्तीसगढ़ के गवर्नर बनाए गए हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। पीएम की मन की बात, मोदी बोले 15 अगस्त को स्पीच दूंगा, टॉपिक पर सुझाव भेजें, आजादी के पर्व पर हैंडलूम के कपड़े जरूर खरीदें। जी हां दोस्तों, बजट के बाद पहली बार मन की बात कार्यक्रम का एक सौ बारहवां एपिसोड प्रसारित हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने Paris Olympic, maths olympiad, Assam Moidam tiger day, वनों के संरक्षण और स्वतंत्रता दिवस पर बातचीत की। साथ ही उन्होंने हैंडलूम पर भी चर्चा की। हर साल सात अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। दरअसल दोस्तों, प्रधानमंत्री ने कहा कि आजादी के पर्व पर एक कपड़ा खादी का जरूर लें। साथ ही प्रधानमंत्री ने पंद्रह अगस्त की स्पीच में शामिल विषयों पर भी सुझाव मांगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ट्रंप बोले मुझे वोट दिया तो दोबारा चुनाव नहीं होंगे, कहा मैं सब ठीक कर दूंगा। विपक्षी नेता बोले ट्रंप तानाशाह, लोकतंत्र खत्म कर देंगे। जी हां दोस्तों, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर अमेरिका के ईसाई नवंबर में उनको वोट देंगे तो उन्हें दोबारा कभी वोट देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फ्लोरिडा में कंजर्वेटिव ग्रुप के एक इवेंट को संबोधित करते हुए ट्रंप ने कहा कि अगर मैं राष्ट्रपति बना तो सभी चीजें ठीक कर दूंगा। पूर्व राष्ट्रपति ने कहा कि ईसाइयों को घरों से निकलकर वोट डालना होगा, इसके बाद अगले चार साल में मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। चार साल बाद दोबारा मतदान के लिए नहीं आना पड़ेगा, देश में सभी चीजें बेहतरीन हो जाएंगी। ट्रंप ने कहा कि वे खुद ईसाई धर्म को मानते हैं और सभी ईसाइयों से बेहद प्यार करते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। कोचिंग सेंटर हादसे में मजिस्ट्रेट जांच के आदेश, दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने 24 घंटे में मांगी रिपोर्ट। जी हां दोस्तों, दिल्ली के राजेंद्र नगर में कोचिंग संस्थान में हुई घटना के बाद दिल्ली सरकार ने तत्काल और सख्त कार्रवाई के आदेश दिए हैं। दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी ने सभी संबंधित अधिकारियों को तत्काल घटनाक्रम पर जाकर जरूरी कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने घटना की मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दिए हैं, जिसकी रिपोर्ट चौबीस घंटे के भीतर सौंपनी होगी। वहीं दोस्तों, हालात की गंभीरता पर जोर देते हुए मंत्री आतिशी ने कहा कि इस त्रासदी के लिए जिम्मेदार लोगों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। उन्होंने एक लिखित मैसेज में अधिकारियों से तत्काल कार्यवाही के आदेश दिए हैं।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। रूस की नेवी परेड में शामिल हुआ भारत। युद्धपोत आईएनएस तबर ने लिया परेड में हिस्सा। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने ली सलामी। जी हां दोस्तों, भारतीय नौसैनिकों ने 28 जुलाई को रूस के 328वीं नेवी डे परेड में हिस्सा लिया। इस मौके पर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने भारतीय नौसेना से सलामी ली। भारत की तरफ से नेवी डे परेड में युद्धपोत आईएनएस तबर ने हिस्सा लिया। परेड की सलामी लेते हुए पुतिन ने भारतीय नौसैनिकों से कहा, नमस्कार नौसैनिकों, नेवी डे परेड लेने पर आपको बधाई। परेड के लिए युद्धपोत आईएनएस तबर की कमान कैप्टन एम आर हरीश संभाल रहे थे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। श्रीलंका विमेंस ने 20 साल में पहला एशिया कप जीता, भारत को 8 विकेट से फाइनल हराया, अट्टापट्टू हर्षिता की 50। जी हां दोस्तों, श्रीलंका ने इतिहास रचते हुए विमेंस एशिया कप 2024 का खिताब जीत लिया है। टीम ने फाइनल में भारत को 8 विकेट से हरा दिया। श्रीलंका के कप्तान चमारी अट्टापट्टू ने इकसठ और हर्षिता समर विक्रमा ने उनहत्तर रन बनाए। दोनों ने सत्यासी रन की पार्टनरशिप भी की थी। दोस्तों 2004 में शुरू हुए विमेंस एशिया कप में श्रीलंका पहली बार चैंपियन बना है। टीम इससे पहले पांच बार रनर अप रही थी। वहीं भारत ने दूसरी बार ही विमेंस एशिया कप का फाइनल गंवाया है। टीम को इससे पहले 2018 में बांग्लादेश ने हराया था। भारत ने सात बार विमेंस एशिया कप जीता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। हिजबुल्लाह के हमले से दहला इजराइल, बच्चों के शव देख विचलित हुए लोग, अमेरिका से लौटे नेतन्याहू। जी हां दोस्तों, गाजा, लेबनान और यमन में एक साथ हमले कर रहा इजराइल रॉकेट अटैक की वजह से दहल उठा है। इस बार हिजबुल्लाह के लड़ाकों ने इजराइल पर जबरदस्त हवाई हमला किया। एक रिपोर्ट के मुताबिक करीब 40 से अधिक रॉकेट इजराइल की ओर दागे गए थे। इनमें से एक रॉकेट गोलान हाइट्स के फुटबॉल मैदान में जा गिरा। इस हमले में बारह बच्चों की मौत हो गई, जबकि सैंतीस से अधिक लोग जख्मी बताए जा रहे हैं। सभी घर वालों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इनमें कई की हालत गंभीर है। यह हमला शनिवार शाम साढ़े छह बजे हुआ। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। यूपी उत्तराखंड में बारिश से 24 घंटे में चार मौतें, उत्तर प्रदेश में बाढ़, 350 गांव डूबे, आज 22 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में तेज बारिश के चलते कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। बाढ़ से सबसे ज्यादा प्रभावित लखीमपुर खीरी है। यहां पांच तहसीलों के 350 गांवों में पानी घुस गया। वहीं ललितपुर में भारी बारिश से गोविंद सागर बांध के चार और गेट खोलने पड़े। वहीं दोस्तों, पहले से ही इसके सोलह गेट खुले हुए हैं। इससे आसपास के इलाकों में पानी भर गया। वहीं शनिवार को उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में भारी बारिश के चलते चार लोगों की मौत हो गई। उत्तराखंड के नई टेहरी में भूस्खलन से एक मां बेटी की मौत हो गई, जबकि उत्तर प्रदेश के जालौन जिले के एक गांव में बिजली गिरने से दो लोगों की मौत हो गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की दिल्ली में बैठक, प्रधानमंत्री ने कहा गरीबों को केंद्र और राज्य की योजनाओं का फायदा मिले, नड्डा शाह भी मौजूद रहे। जी हां दोस्तों, दिल्ली भाजपा हेडक्वार्टर में रविवार को लगातार दूसरे दिन पार्टी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और उप मुख्यमंत्रियों की बैठक हुई। इसमें प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन के प्रमुख नेता मौजूद रहे। दोस्तों, मीटिंग में बीजेपी शासित राज्यों के सीएम ने अपने राज्यों में चल रहे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पर प्रेजेंटेशन दी। pm modi ने सभी नेताओं के साथ सरकार के मुद्दों पर विचार विमर्श किया। मोदी ने सभी मुख्यमंत्रियों को उनके राज्य में चल रही योजनाओं के पूरा करने और समाज के सभी वर्गों में, जिनमें विशेषकर गरीबों को योजनाओं के लाभ मिलने पर जोर दिया गया है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। स्पेस स्टेशन में जिम्नास्टिक करते देखी सुनीता विलियम्स, ओलंपिक के लिए खिलाड़ियों को शुभकामनाएं दी। बावन दिन से अंतरिक्ष में फंसी है एस्ट्रोनॉट। जी हां दोस्तों, भारतवंशी एस्ट्रोनॉट सुनीता विलियम्स पिछले बावन दिनों से international space centre I S S S में फंसी हुई है। स्पेसक्राफ्ट में दिक्कत होने की वजह से वह धरती पर कब लौटेगी, अब इसका फैसला नहीं हो पा रहा है। इसी बीच पेरिस ओलंपिक्स की शुरुआत पर खिलाड़ियों को शुभकामनाएं देते हुए उनका एक अनोखा वीडियो सामने आया है, जिसमें सुनीता विलियम्स बाकी अंतरिक्ष यात्रियों के साथ ओलंपिक की मशाल पकड़े नजर आ रही है। हालांकि यह मशाल इलेक्ट्रिक है। वहीं दोस्तों, वीडियो में सभी अंतरिक्ष यात्री अलग अलग खेलों में हिस्सा लेते दिख रहे हैं। सुनीता जिम्नास्टिक कर रही है तो वहीं बाकी अंतरिक्ष यात्री weight lifting, wrestling, discus throw, shot put जैसे कई खेलों में अपनी प्रतिभा दिखाते नजर आ रहे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। शेयर बाजार में इस हफ्ते तेजी का अनुमान, कंपनियों के तिमाही नतीजों, ऑटो सेल्स से लेकर एफआईआई फ्लो तक यह फैक्टर्स तय करेंगे बाजार की चाल। जी हां दोस्तों, शेयर बाजार में इस हफ्ते तेजी देखने को मिल सकती है। कंपनियों के पहली तिमाही यानी कि क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर पच्चीस के नतीजे, automobile sales, domestic economic data, FOMC meetings, global economic data, FII DI flow और अपकमिंग आईपीओ पर बाजार की नजर रहने वाली है। ऐसे में दोस्तों बाजार इस वीक ऊपर उठ सकता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। जबरन वसूली केस में कनाडा में छह भारतवंशी हुए गिरफ्तार, महिला और नाबालिग भी शामिल। एशियाई बिजनेसमैन को निशाना बनाने का लगा आरोप। जी हां दोस्तों, कनाडा में छह भारतवंशी लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन पर जबरन वसूली रैकेट चलाने का आरोप है। गिरफ्तार किए गए लोगों में एक महिला भी शामिल है। इसके अलावा सातवें शख्स की गिरफ्तारी के लिए भी वारंट जारी किया गया है। रॉयल कैनेडियन माउंटेन पुलिस ने पच्चीस जुलाई को एंड माउंट में छह जगहों पर छापेमारी कर इन्हें गिरफ्तार किया था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। भारतीय शूटर्स का धमाल, रमिता के बाद अर्जुन भी फाइनल में पहुंचे। जी हां दोस्तों, भारत के निशानेबाज अर्जुन बाबूता ने शानदार प्रदर्शन जारी रखते हुए पुरुषों की दस मीटर एयर राइफल स्पर्धा के फाइनल में प्रवेश कर लिया है। अर्जुन क्वालिफाइंग राउंड में सातवें स्थान पर रहे। इस इवेंट में संदीप सिंह ने भी भाग लिया, लेकिन वह छह सौ उनतीस पॉइंट तीन अंकों के साथ रैंकिंग में बारहवें स्थान पर रहे। अर्जुन ने कुल छह सौ तीस पॉइंट एक अंक हासिल किए थे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। नेताजी के पोते बोले, सुभाष विमान हादसे में मारे गए थे, उनका अंतिम बयान जारी करें ताकि झूठी कहानियां रुके, जापान से अवशेष वापस लाएं। जी हां दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पोते चंद्र कुमार बोस ने प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखी है। इसमें उन्होंने प्रधानमंत्री से अठारह अगस्त तक जापान के रेंकोंजी से नेताजी के पार्थिव अवशेषों को वापस लाने की अपील की है। न्यूज एजेंसी पीटीआई को दिए गए एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि मैं चाहता हूं कि सरकार नेताजी की मौत से जुड़ी रिपोर्ट्स के आधार पर अंतिम बयान भी जारी करे ताकि उनके बारे में झूठी बातों पर विराम लग सके।
चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। रोहतक पहुंची अरविंद केजरीवाल की पत्नी, प्रधानमंत्री पर साधा निशाना। सुनीता बोली, हरियाणा के लाल को मोदी ने जेल में डाल दिया। जी हां दोस्तों, आम आदमी पार्टी की ओर से रविवार को रोहतक के सांपला स्थित अनाज मंडी में बदलाव जनसभा का आयोजन किया गया। इस जनसभा में मुख्य अतिथि के तौर पर दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी संयोजक अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल मौजूद रही। जनसभा को संबोधित करते हुए सुनीता केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ऐसे काम किए हैं जो पिछली सरकारें नहीं कर पाई। पंजाब व दिल्ली में स्वास्थ्य व शिक्षा सुविधाएं बेहतर हुई है। सुनीता केजरीवाल ने लोगों से पूछा कि ऐसी कौन सी पार्टी है जिसने स्कूलों की व्यवस्था सुधारी, ऐसी कौन सी पार्टी है जिसने मोहल्ला क्लिनिक बनाए। किसी भी पार्टी ने ऐसा नहीं किया। इसी वजह से नरेंद्र मोदी अरविंद केजरीवाल से जलते हैं। अरविंद केजरीवाल के काम रोकने के लिए फर्जी केस में फंसाकर जेल में डाल दिया है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। मोबाइल नंबर पोर्ट कराने की रिक्वेस्ट का आंकड़ा 100 करोड़ के पार, हर महीने 1.1 करोड़ नंबर हो रहे पोर्ट। जी हां दोस्तों, टेलीकॉम रेगुलेटर ट्राई ने शुक्रवार को बताया कि मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी सर्विस के तहत मोबाइल नंबर पोर्टिंग रिक्वेस्ट की संख्या 6 जुलाई को 100 करोड़ के आंकड़े को पार कर गई। एमएनपी सर्विस 20 जनवरी 2011 को शुरू की गई थी, यानी कि करीब साढ़े तेरह साल में एमएनपी रिक्वेस्ट का आंकड़ा 100 करोड़ के पार हो गया है। दोस्तों ट्राई ने एक बयान में कहा कि 6 जुलाई 2024 को भारत में जनवरी 2011 से पोर्टिंग रिक्वेस्ट की संख्या 100 करोड़ के आंकड़े को पार कर गई है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। 2 अक्टूबर को बनाएंगे पार्टी, विधानसभा चुनाव में उतरेंगे उम्मीदवार, पीके का बड़ा ऐलान। जी हां दोस्तों, बिहार की राजधानी पटना में चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने बड़ा ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि 2 अक्टूबर को वह अपनी पार्टी बनाएंगे और उनकी पार्टी बिहार में विधानसभा चुनाव भी लड़ेगी। पटना में जनसुराज की राज्य स्तरीय कार्यशाला में प्रशांत किशोर ने यह ऐलान कर दिया। वह दो अक्टूबर को पार्टी बनाएंगे। उन्होंने कहा कि दो हज़ार पच्चीस में होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी चुनाव लड़ेगी। पीके ने कहा कि पार्टी का नेता कौन होगा यह भी लोग ही तय करेंगे। उन्होंने स्पष्ट किया कि जनसुराज प्रशांत किशोर या किसी जाति या किसी परिवार या व्यक्ति का नहीं बल्कि बिहार के लोगों का दल होगा जो इसे मिलकर बनाएंगे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। केंद्रीय मंत्री एच डी कुमार स्वामी कर रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस, नाक से अचानक निकलने लगा खून, अस्पताल में भर्ती। जी हां दोस्तों, केंद्रीय भारी उद्योग एवं इस्पात मंत्री एच डी कुमार स्वामी की नाक से अचानक उस समय खून बहने लगा जब वे बेंगलुरु में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। इसके बाद उन्हें तत्काल अस्पताल ले जाया गया। केंद्रीय मंत्री कुमार स्वामी इस समय अपने गृह राज्य में हैं। इस दौरान उनके साथ पूर्व सीएम येदियुरप्पा भी मौजूद थे। जैसे ही कुमार स्वामी ने बोलना शुरू किया कि उनकी तबीयत कुछ खराब नजर आई और उनकी नाक से खून निकलने लगा। फिलहाल उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद वे अपनी कार में बैठते दिखे। इसके बाद कोई अपडेट नहीं दिया गया है यह कैसे हुआ और उनकी तबीयत कैसी है, लेकिन बताया जा रहा है कि कोई गंभीर बात नहीं है, वे जल्द ही स्वस्थ होकर दिल्ली लौटेंगे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। रेवंत रेड्डी ने अकबरुद्दीन ओवैसी को दिया डिप्टी सीएम का ऑफर, सामने रखी यह शर्त। जी हां दोस्तों, तेलंगाना विधानसभा में एक दिलचस्प बहस उस वक्त देखने को मिली जब मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी के भाई अकबरुद्दीन ओवैसी को डिप्टी सीएम का ऑफर दे दिया। कांग्रेस नेता रेड्डी ने कहा कि आपको उप मुख्यमंत्री बना दूंगा और अपने बगल में बैठाऊंगा। दरअसल दोस्तों, विधानसभा में पुराने शहर के विकास, मेट्रो ट्रेन कनेक्टिविटी, कानून व्यवस्था की स्थिति, वक्फ संपत्तियों और चुनाव संबंधी मामलों को लेकर बहस चल रही थी। इस दौरान सीएम रेड्डी ने कहा कि मेरे दोस्त ने अपने पुराने दोस्त को दस साल दिए हैं, मैं सिर्फ चार साल मांगता हूं। पुराने शहर से सेवाओं का विस्तार करना मेरी जिम्मेदारी है, मैं परियोजनाएं पूरी करने के बाद ही वोट मांगूंगा। वहीं दोस्तों, उनकी शिकायतों पर रेवंत रेड्डी ने कहा कि अगर अकबरुद्दीन ओवैसी कोंडलन से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ते हैं तो उनकी जीत सुनिश्चित करना मेरी जिम्मेदारी होगी। इतना ही नहीं, मैं उन्हें उप मुख्यमंत्री पद के तौर पर अपने बगल में भी बैठाऊंगा। उसके बाद वह सब कुछ ठीक कर पाए तो कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। ममता बनर्जी नहीं बनना चाहती कांग्रेस की पिछलगू, इंडिया गठबंधन को लेकर बीजेपी का बड़ा दावा। जी हां दोस्तों, दिल्ली में हुई नीति आयोग गवर्नेंस काउंसिल की बैठक को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने आरोप लगाया था कि उन्हें वहां बोलने नहीं दिया गया था, जिसके बाद विपक्षी इंडिया गठबंधन ने केंद्र पर जमकर निशाना साधा। अब बीजेपी प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने इसका जवाब दिया है। दरअसल दोस्तों, लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बीजेपी नेता ने रविवार को पूछा कि ममता बनर्जी दिल्ली क्यों आई थी। न्यूज एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी सांसद सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि विपक्षी पार्टी में अभी होड़ लगी हुई है। इंडिया गठबंधन ने नीति आयोग की बैठक का बहिष्कार किया था। इस पर बीजेपी नेता ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने कहा था कि उनके कोई भी मुख्यमंत्री इस बैठक में हिस्सा नहीं लेने, लेंगे, लेकिन ममता बनर्जी कांग्रेस की पिछुलगी नहीं बनना चाहती है। ममता बनर्जी यहां कुछ ऐसा करने के लिए आई थी जिससे वह कांग्रेस से अधिक लोगों का ध्यान अपनी ओर खींच सके और ऐसा करने में वह सफल भी रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। सीजेआई बोले, ट्रायल कोर्ट के जज जमानत देने में हिचकिचाते हैं, जिन्हें लोअर कोर्ट से बेल मिलनी चाहिए उन्हें सुप्रीम कोर्ट आना पड़ता है। जी हां दोस्तों, chief justice of India D Y Chandrachud ने रविवार को कहा कि ट्रायल जज कई अहम आपराधिक मामलों में सिर्फ इसलिए बेल देने से हिचकिचाते हैं क्योंकि इन मामलों को शक की नजर से देखा जा रहा है। ऐसे में हर केस की बारीकी समझने के लिए ठोस कॉमन सेंस की जरूरत है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को ट्रायल कोर्ट में जमानत मिलनी चाहिए लेकिन नहीं मिलती है, वे लोग मजबूरन हाई कोर्ट जाते हैं। जिन्हें हाई कोर्ट में जमानत मिलनी चाहिए, जरूरी नहीं कि उन्हें भी वहां जमानत मिल जाए। इसके चलते उन्हें सुप्रीम कोर्ट आना पड़ता है। इस प्रक्रिया के चलते उन लोगों की परेशानी बढ़ जाती है जो मनमाने ढंग से गिरफ्तारियों का सामना कर रहे हैं। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ओलंपिक के इतिहास में भारत ने सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक कौन से खेल में जीते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि भारत ने सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक कौन से खेल में जीते हैं ओलंपिक्स में, तो जल्दी से उस खेल का नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।